पर एग्जाम में बेटा एमसीक्यू आया हुआ है, ठीक है, याद रखिए। मतलब हमें ऐसे पढ़ना है कि हर एक क्वेश्चन हमसे बनना चाहिए, हर एक क्वेश्चन हमसे बनना चाहिए। कुछ बच्चों को थोड़ा सा आपत्ति है डाउट सेक्शन को लेके, कुछ बच्चे बोलते हैं सर डाउट सेक्शन जो है उसमें हमको कभी कभी डाउट होता है। देखो बेटा डीपीएस के डाउट तो उठना नहीं चाहिए आपको, कोई डीपीएस का आपको डीपीएस का सॉल्यूशन जो है हर एक बार जब डीपीएस रिलीज होते हैं आपको बायोलॉजी में भी सॉल्यूशन मिल रहे हैं, अभी आपको फिजिक्स में मिल रहा है, केमिस्ट्री में, तो डीपीएस के क्वेश्चन को टीचर एक्सप्लेन कर रहे हैं, उसके बावजूद कुछ डाउट होता है तो आप डाउट सेक्शन में पूछ सकते हैं। डिस्कशन प्लेटफॉर्म में अपने दोस्तों से पूछिए आप, उसके बाद भी लगता है आपको तो फिर डाउट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। डाउट सेक्शन फिलहाल पेड होता है तो उसमें मुझे मालूम है कि थर्टी रुपीज बड़ा अमाउंट होता है, लेकिन डाउट सेक्शन की फैकल्टी वो नहीं है जो आपको पढ़ा रहे हैं, फैकल्टी दूसरे हैं। हम हालाँकि डाउट सेक्शन को इंप्रूव करने की, सस्ता करने की, ऑलमोस्ट फ्री करने की कोशिश कर रहे हैं। हमको थोड़ा वक्त दीजिए, हम चीजों को कुछ ऐसे स्ट्रीमलाइन कर रहे हैं कि कुछ फैकल्टी हमारा थोड़ा सा काम ठीक हो जाए, थोड़ा सा हमारे पास और बच्चे जुड़ेंगे तो हम क्या करेंगे फिर डाउट की कुछ फैकल्टी रख के उनको डाउट का काम दे देंगे, ठीक है ना। लेकिन अब आप देखिए, आप में से कई लोगों के पास मेरा व्हाट्सएप का नंबर है, पर आप देखिए मेरे साथ क्या हो रहा है इस समय कि मुझे मतलब मुझे बहुत बुरा लगता है ये सब देख के कि मतलब ऐसा किसी बच्चे ने मुझे जो है क्वेश्चन डाला, देखिए किसी बच्चे ने मुझे एक क्वेश्चन व्हाट्सएप पे भेजा उसने, ठीक है, कई बार उसने फिर क्वेश्चन भेजा होगा उसने। अब देखो मेरे पास क्या है, मेरे पास एक दिन में एक हजार से ऊपर व्हाट्सएप आते हैं, मेरे पास एक हजार से ऊपर व्हाट्सएप मैसेज आते हैं। मेरा नंबर पता नहीं बच्चों ने बांट लिया आपस में, तो एक हजार से ऊपर मेरे पास बारह सौ पंद्रह सौ व्हाट्सएप मैसेज आते हैं। मेरे पास कम से कम दो से ढाई हजार मिस कॉल होते हैं, दो से ढाई हजार मिस कॉल होते हैं, एक हजार से ऊपर व्हाट्सएप मैसेज होते हैं। नॉर्मल मैसेज की संख्या पांच छह सौ के आसपास होती है, ठीक है। तो किसी ने क्या किया, बार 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 किसी ने जो है वो क्वेश्चन को डाला उसने, ठीक है, और उसके बाद उसने लिखा कि मुझ पे बन नहीं रहे और मेरे और कोई मेरे पास है नहीं इससे मैं पूछ सकूं, सबसे पूछा किसी ने बताया नहीं तो आपसे पूछ रही हूं बताइए। फिर किसी ने लिखा सर आप, फिर लिखा सर हमारा नंबर आप ब्लॉक कर दीजिए क्योंकि आप तो आंसर दोगे नहीं और हम भी पता नहीं क्यों सुधर नहीं रहे मैसेज करने से, ठीक है, इसलिए आप हमारा नंबर ब्लॉक कर दें। फिर उसके बाद अब चूंकि ये मैसेज तो मैंने देखा ही नहीं, ये सारे अनरीड मैसेज मैंने देखा ही नहीं, ठीक है। फिर मैंने देखा, फिर देखो लिखा उसके बाद कुछ, कुछ दिनों के बाद ये क्वेश्चन का आंसर नहीं दिया अभी तक। मैं वैसे पूछती हूं कि पर, पूछती हूं कि पर्सनल ठीक क्वेश्चन पूछते हैं तो बताने के लिए बता, मैं क्वेश्चन पूछे तो बताने में क्या जा रहा है, मीठी मीठी बातें कर सकते हो बस आप। फिर नंबर ब्लॉक कर दीजिए मेरा। अब हमने रिस्पॉन्ड ही नहीं किया, मैं देखा ही नहीं मैसेज। फिर लिखा किसी ने, अभी रैंडम खुला, अभी खुला आपको पढ़ाने के लिए, गधे हो मैं कर देती हूं आपका नंबर ब्लॉक, गधे हो मैं कर देती हूं आपका नंबर ब्लॉक। अब आप सोचिए मतलब, और ये वही बच्चा है, ये वही बच्चा है जिसने मुझे जो है वो आज के कुछ दिन पहले जिसने मुझे जो है वो गुरु पूर्णिमा पे कभी विश किया है। इसमें देखो कहीं पे ना मैं देखा था मैसेज कि कौन है ये, किसी ने मुझे जो है वो ठीक है मुझे विश किया है, बर्थडे पे विश किया हुआ है, ठीक है, मुझे जो है वो अलग अलग समय पर जो है वो, तो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं कि आप मेरा झूठा सम्मान मत कीजिए भाई, आप मेरा झूठा सम्मान मत कीजिए, ठीक है, डोंट रिस्पेक्ट मी आर्टिफिशियली, मुझे रिस्पेक्ट मत कीजिए। आपको लगता है कि गीतेंद्र सर को हम व्हाट्सअप करेंगे तुरंत रिस्पॉन्स, बैठे होंगे फ्री, फोन लेके फ्री बैठे होंगे, कोई व्हाट्सअप करे मैं आंसर करूंगा, कोई व्हाट्सअप करे मैं आंसर करूंगा, ठीक है, वो तो मैं कर नहीं सकता हूं।
है ना। और आपको लगता है मैं मीठी मीठी बातें करता हूं तो कोई बात नहीं बेटा, मैं क्या कर सकता हूं कि तुम्हारे एक्सपेक्टेशन इस लेवल पे, और दूसरे झूठा रिस्पेक्ट मत कीजिए मेरा, मुझे कोई विश मत कीजिए, मुझे अच्छा मत बोलिए, मुझे गुरु पूर्णिमा पे कहीं मुझे मत समझिए कुछ, लेकिन एक नॉर्मल ह्यूमन रिस्पेक्ट तो रखना चाहिए ना कि कोई आदमी है, डॉक्टर है, पढ़ा भी रहा है, वो काम होगा, इतने बच्चे होंगे उसके पास में, इतने, तो आपके लिए डाउट सेक्शन है, वहां जाके डाउट पूछिए। और डाउट सेक्शन में टीचर आंसर ना करती तो मैं उनको डांटता टीचर को, क्यों आंसर नहीं किया बच्चे का आपने, ठीक है। आप बोलोगे आप लालची हो, अरे भाई वो, वो जो डाउट जो बता रहा है उसका भी एक सैलरी है, वो वहीं से आता है उसका। तो खैर मेरा कहने का मतलब, आज मैं मेरे देखा तो मेरा थोड़ा, अ, लगा मुझे, तो आप बोलोगे हर बार सर कंप्लेंट करते हो, नहीं, मैं चाहता हूं आप अच्छे इंसान बने, आप कम से कम लोगों से, अब आप एक, एक समय आप गुरु पूर्णिमा की मुझे बधाई देते हैं, आप मेरे को रिस्पेक्ट करते हैं, मेरे बारे में सर आप बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, ये सब बोलते हैं, और अगले ही पल आप बोलते हैं गधे हो तुम। मतलब कैसे इंसान बन रहे हैं हम? हमें अपने गुरु की, अपने माता पिता की, किसी की इज्जत का कोई ख्याल ही नहीं है हमें, हम जाने कहां खोए हुए हैं। क्या पा पाएंगे आप? खैर मेरा कुछ नहीं आता, ये आपका है, आपके साथ रहेगा जिसका भी है, ठीक है। मैं ना नंबर लूंगा ना, ना मैंने ब्लॉक भी नहीं किया भाई, जिसका भी नंबर है उसको मैंने ब्लॉक भी नहीं किया, ठीक है। मैं खुले दिल से बोलता हूं इस बात को कि मैं तुम्हें ब्लॉक नहीं करूंगा कभी भी, जो भी हो तुम, ठीक है। मैं इतना ईश्वर से प्रार्थना करूंगा कि गॉड, मैं गॉड फॉरगिव you, ठीक है, भगवान तुम्हें क्षमा कर दे और तुम्हें जो है वो सद्बुद्धि दे, ठीक है। खैर चलिए, ऐसा होता है भैया, ऐसा नहीं है हमारे मोबाइल फोन में ना नंबर मत दिया करो। यदि आपके पास मेरा नंबर है तो please don't distribute my number, मैं परेशान हो गया, व्हाट्सएप छोड़ना पड़ेगा मुझे, ठीक है, इवन ये नंबर छोड़ना पड़ेगा मुझे फिर, है ना, ठीक है। चलिए तो अभी हम आते हैं लौट के अपनी।